नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग अगर आप ऐसा ढून रहे थे कि snapdragon 855 plus जो कि 2019 में शुरुबात में लॉंच हुआ था और MediaTek Dimensity 1000 जो कि 2019 के लास्ट में लॉंच हुआ था दोनों में से कौनसा सबसे बैतरे तो आप बिलकुर सही जगा पर आए इस वीडियो में हम देखेंगे MediaTek Dimensity 1000 और Snapdragon 855 plus दोनों में से कौनसा सबसे बैतरे और क्यूं सबसे बैतरे तो चलिए शुरू करते आज का वीडियो बिना कोई वक्त कावाए आपको तो रूल पता ही होगा अगर इस वीडियो पसंद आधर वीडियो के लाइक देना और वीडियो ना पसंद आधर वीडियो के लाइक देना तो चलिए शुरू करते हैं अज का वीडियो तो Snapdragon 855 Plus और Mediatek Dimensity 1000 दोनोर प्रोसेसर कम कॉंपरेशन शुरू करती इसका प्रोसेसर आर्किटेक्ट्चर को लेके Mediatek Dimensity 1000 और Snapdragon 855 Plus दोनों ही प्रोसेसर 7NM आर्किटेक्ट्चर पर बनाए मनला दोनों का पावर डेप्रेशनसी बिल्कुल सेम होगा तो पावर डेप्रेशनसी के मामले में दोनोर प्रोसेसर बिल्कुल सेम है अगर हम दोनोर प्रोसेसर का कोर कॉन्पिगोरेशन देखते तो Mediatek Dimensity 1000 बना है लेटेस्ज जेनेरेशन चार्ड कोटेक्स A77 कोर्स के उपर जिसका स्पीड है 2.6 GHz और चार्ड लोग पर्फोर्मेंस कोर्स जो की बना है कोटेक्स A55 को पर जिसका स्पीड है 2.0 GHz बोई पर्स नेप्डियागोन A55 प्लस बना है ओल जेनेरेशन कोटेक्स A76 और कोटेक्स A55 के उपर जो हाई पर्फोर्मेंस कोर उसका स्पीड है 2.96 GHz medium performance score उसका speed है 2.42 GHz और low performance score उसका speed है 1.8 GHz MediaTek Dimensity 1000 क्योंकि ये latest generation cortex course पर बना है इसलिए Dimensity 1000 इस मामले में बेटर है आप हम देखते हैं दोनोर पोसेसर का maximum display support और network connectivity Dimensity 1000 में maximum Full HD+, या फिर 2K plus display support है एकि Snapdragon 855 में maximum 4K Ultra HD display support है Dimensity 1000 में हम 4K Ultra HD quality में video encode decode बना video playback कर सकते तकि Snapdragon 855 में हम 8K quality में video playback कर सकते और अगर हम download speed की बात करें कि Dimensity 1000 इस एक 5G पोसेसर है इसलिए इसका download speed है 4.7 Gbps और upload speed है 2.7 Gbps और Snapdragon 855 प्लस का download speed है 2 Gbps क्योंकि इसमें use के गए cat 20 download link और upload speed है 3.16 Mbps क्योंकि इसमें upload link यूज के गए cat 13 तो इसका मतलब अगर हम maximum display support और video playback की बात करें तो snapdragon 855 प्लस यहां पर बेटा रहे और network speed के माम ले में Dimensity 1000 बेटा रहे अब हम दोनोर प्रोसेसर का maximum camera support देख लेते Dimensity 1000 में single camera में 18 Megapixel और dual camera में 32 plus 16 Megapixel का camera support है लेकि snapdragon 855 प्लस में single camera में 192 Megapixel और dual camera में 22 plus 22 Megapixel का camera का support है इसका मतलब हम देख सकते snapdragon 855 प्लस maximum camera support की माम ले में बेटा रहे और मुझे लाग रहे कि कुछ माहिने का अंदरी 100W और 144 Megapixel का camera smartphone बहुत ही बज़न रेजमें इस प्रोसेसर के साथ मार्केट में लॉंच हो जाएगा अगर हम दोनों प्रोसेसर के RAM quality की बात करें तो Mediatek Dimensity 1000 और Snapdragon 855 प्लस दोनों में quad channel इस्तेमल हुआ है लेकिन Dimensity 1000 का RAM speed is 1866 Megahar लेकिन Snapdragon 855 प्लस का RAM speed is 2133 Megahar तो इसका मतलब अगर हम RAM speed की बात करें तो obviously है अपा Snapdragon 855 प्लस बेटर है तो दोनों प्रोसेसर का compare करने का सबसे आसंदारी का है Antutu Benchmark score, Geekbench score, GPU score और AI score तो आब हम देखते हैं दोनों प्रोसेसर का Antutu score Mediatek Dimensity 1000 का Antutu version 8 का score है 5,11,000 के असपास और Snapdragon 855 प्लस का Antutu version 8 का score है 4,96,000 के आसपास जो किया करकार आशूस RG Phone 2 का score है तो अगर हम on paper देखते हैं तो Mediatek Dimensity 1000 obviously better है क्योंकि इसमें better generation core सिस्थमाल हुआ है लेकिन एक चीज़ नोटिस कीजे, Snapdragon 855 प्लस और Dimensity 1000 का यह जो Antutu score का difference बस 13,000 के आसपास है जो कि Antutu के मामले में बहुत ही काम है क्योंकि Dimensity में later generation Cortex A77 use हो आता है इसका मदलब इसका score और भी ज्यादा होना चाहिए था लेकिन उतना ज्यादा Dimensity 1000 में score नहीं आया है तो इससे हम एक ही चीज़ कह सकते है, हो सकता है Dimensity 1000 में later generation A77 है लेकिन Mediatek ने इस A77 के full power को utilize नहीं किया है और Cortex A77 का full power utilization हमें दिखता है Snapdragon 865 में क्योंकि Snapdragon 865 का Antutu score है 561,000 के आसपास इसे ही कहते है, Cortex A77 core का सही इस्तमाल तो अगर हम on paper की बात करें, तो Mediatek Dimensity 1000 Antutu score में भी यहाँ पर बेटर है आप हम देखते है, दोनोर processor का Geek Benz score तो Dimensity 1000 का single core score है 3811 और multi core score है 13136 और Snapdragon 855 plus का single core score है 3527 और multi core score है 10933 तो अब देख सकते है, single core और multi core दोनों में ही Mediatek Dimensity 1000 थोरा सा पहता है क्योंके वोई, Cortex A77 कोर बस इसी लिए अब हम देखते है, दोनोर processor का GPU performance Dimensity 1000 का GPU है Mali G77 MC9 GPU और Snapdragon 855 plus का GPU है Adreno 640 अगर हम Antutu के अंदर जो GPU section है बहाँ पर हम दोनों का GPU score देखते है तो Dimensity 1000 score करता है 1,96,000 के असपास और Snapdragon 855 plus score करता है 1,92,000 के असपास इसका मतलब अगर हम GPU की बात करते है तो Mediatek Dimensity 1000 थोड़ा सा बैतर है लेकिन इधर एक चीज़ में आपको मेंशन करना चाहूंगा Antutu के GPU section के अंदर हमें जो score मिलता है वो generally उसका raw power का score दिखाता है उसका original utilization नहीं है तो अगर हम real world GPU use की बात करें तो Adginio के processor generally सबसे बैतर होता है और Mediatek Dimensity 1000 को लेकर कोई भी स्मार्टपोन मार्केट में नहीं आए इसलिए हम नहीं कह सकते ए जो Dimensity 1000 का GPU कितना ज़्यादा stable है और Snapdragon 855 Plus से कितना ज़्यादा बैतर है तो बही से हम आगर हम on paper मतलब raw power की बात करें तो Mediatek Dimensity 1000 का GPU उपस थोरा सा बैतर है अगर हम दोनोर processor का AI मतलब artificial intelligence score की बात करें तो यहाँ पर Mediatek ने obviously बहुत ही बढ़िया कम किया है Dimensity 1000 का AI score है 56,000 के आसपास और Snapdragon 855 Plus का AI score है 24,000 के आसपास तो आप बारी एक conclusion की तो अगर मैं Snapdragon 855 Plus और Mediatek Dimensity 1000 इस दोनों processor का exact comparison compute करता हूँ तो Mediatek Dimensity 1000 obviously यहाँ पर बहुत है on paper लेकि Snapdragon 855 Plus कुछ चीज़ों में Mediatek Dimensity 1000 से बहुत है जैसे की better maximum display support, better video playback, better RAM quality और better maximum camera support तो आज की वीडियो यहते है कुम्मीद आज की वीडियो का पसंद आ होगा अगर यह वीडियो का पसंद आ है तो इसे like और share करने मत भूलीगा अगर आप इस channel पर नहीं है तो इसे subscribe भी कर दीजिएगा और आपके बीचार इस वीडियो के बार में मुनिचे comment सेक्शन में ज़र लिखिएगा तो मिलते अगले वीडियो वे तक तक stay tuned and always remember think positive be positive thank you